नमस्कार दोस्तों, UGC NET के data interpretation के एट्थ प्रैक्टिस सेशन में आप सभी का स्वागत है। आज हम जो क्वेश्चन पेपर सोल्व करेंगे वो क्वेश्चन पेपर है December 2012। December 2012 में data interpretation से रिलेटेड जितने भी सवाल आए थे उन सभी को आज हम सोल्व करेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं हमारे सेशन की। ठीक है, आ, नीचे एक तालिका दी गई है और इसमें कुछ आंकड़े दिए गए हैं। इन्हीं आंकड़ों के आधार पर हमें प्रश्न संख्या 19 से 34 तक यानी कुल 6 सवालों के हल ज्ञात करने हैं। ठीक है, तो ये एक क्रम संख्या है ए से आई तक, A B C D E F G H I, और इसमें कुछ मद या एरिया दे रखे हैं और फिर आगे 2007-8 इस प्रकार साल दे रखे हैं। तो इसमें बतलाया गया है कि समाज सेवाओं पर कुल सरकारी व्यय का अलग-अलग प्रतिशत क्या है। कुल प्रतिशत ये यहाँ दर्शाया गया है, फिर अलग-अलग शिक्षा, खेल, युवा कार्य पर कितना खर्च हुआ, किस साल में कितना खर्च हुआ, इस प्रकार से दर्शा रखा है। ठीक है, तो पहला सवाल हम लेते हैं, समाज सेवाओं में ऐसे कितने कार्यकलाप हैं जिनमें वर्ष 2008-9, तो हमारा जो एरिया रहेगा क्वेश्चन सोल्व करने का वो ये वाला रहेगा। 2008-9 में समाज सेवाओं पर हुए कुल खर्च, समाज सेवाओं पर कुल खर्च हुआ है 12.94%, कुल खर्च का 5% से कम खर्च हुआ है। ठीक है, यानी समाज सेवाओं का जो हिस्सा है 12.94%, ठीक है, इस हिस्से में से 5% से कम ऐसे कौन से क्षेत्र हैं जहां पे समाज सेवाओं के सब एरियाज ऐसे कौन से हैं जिन पे कुल के समाज सेवाओं के कुल खर्च के 5% से कम खर्च हुआ है। तो इसके लिए हमें सबसे पहले जो 5% का जो क्राइटेरिया है उसकी वैल्यू हमें निकालनी होगी, यानी 12.94% का 5%, 12.94 का 5% हमें निकालना पड़ेगा। कैसे निकालेंगे? बारह दशमलव nine four into five by hundred. इसको सोल्व करने पर पाँच चौका बीस, हसल दो, पाँच निमा पैंतालीस और दो सैंतालीस, हसल चार, पाँच दूनी दस और चार चौदह, हसल एक, पाँच एकम पाँच और एक छः, चौंसठ दशमलव सत्तर बटा सौ या जीरो दशमलव छः चार सात।
ये हमारी कट ऑफ वैल्यू आई, यानी कि इससे कम कुल खर्च पाँच प्रतिशत से कम, इससे कम किन एरिया में खर्च हो रहा है उनको हमें देखना है। तो देखिए, शिक्षा, खेल और युवा कार्य में क्या इस वैल्यू से खर्च कम खर्च हो रहा है? नहीं। स्वास्थ्य परिवार कल्याण में क्या इससे कम खर्च हो रहा है? नहीं। जल आपूर्ति आवास में क्या six four zero point six four seven से कम खर्च है? नहीं। ठीक है। अब सूचना प्रसारण, सूचना तथा प्रसारण में ज़ीरो पॉइंट टू टू, हाँ इसमें कम खर्च हो रहा है। अनुसूचित जात जनजाति वाले क्षेत्र में भी कम ही खर्च हो रहा है। श्रम रोजगार में भी कम खर्च हो रहा है। फिर समाज कल्याण तथा पोषण में जो है ज़ीरो पॉइंट सिक्स फोर से ज़्यादा है, यानी ज़ीरो पॉइंट सेवन टू है। उत्तर पूर्वी क्षेत्र में भी ज़्यादा है और अन्य समाज सेवाओं में भी ज़्यादा है। यानी कुल तीन एरिया ये ऐसे हैं जहाँ पर समाज सेवाओं पर हुए कुल खर्च के पाँच प्रतिशत से कम खर्च हो रहा है। तो हमारा जो सही उत्तर होगा वो तीन होगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन लेते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी। समाज सेवाओं पर वे किस वर्ष में उच्चतम दर पर बढ़ा है? यानी यहाँ हमारा जो एरिया रहेगा क्वेश्चन सोल्व करने का वो ये वाला है। इस एरिया में हमें देखना है कि किसमें अधिक दर से बढ़ा है। तो ये अगर हम देखते हैं ग्यारह दशमलव जीरो छः से बढ़कर बारह दशमलव चौरानवे हो गया, यानी कि लगभग वन पॉइंट एट एट की बढ़ोतरी हो रही है। फिर 2008 से 9-10 में अगर हम जाते हैं, 2008-9 से 9-10 में जाने पर ज़ीरो पॉइंट बारह, ज़ीरो पॉइंट वन टू की ही बढ़ोतरी हो रही है। और फिर यहाँ से इसमें जाते हैं 9-10 से 10-11 में अगर जाते हैं तो ज़ीरो पॉइंट नाइन सिक्स की बढ़ोतरी हो रही है। तो सबसे ज़्यादा वृद्धि कहें या भले ही वृद्धि दर कहें, उच्चतम दर हालांकि यहाँ पूछा है, लेकिन यदि उच्चतम मात्रा भी उच्चतम तो भी यही आंसर होता और हमारा आंसर आ जाएगा 2008-9 में। 2007-8 से 8-9 में बढ़ करके एक पॉइंट आठ आठ से बढ़ के और ये जो है बारह दशमलव नौ चार हो गया। तो सही आंसर जो होगा दो, दो हज़ार आठ नौ हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन है, क्या है हमारा?
वे के हिस्से की दृष्टि से निम्नलिखित में से कौन से कार्य लगभग स्थिर रहे हैं? तो यहाँ हमें देखना है सबसे पहले उत्तर पूर्वी क्षेत्र, एक इसमें हमें पता लगाना है, फिर दूसरा अनुसूचित जाति जनजाति और अन्य पिछड़े वर्ग, इसमें हमें देखना है। सूचना प्रसारण में भी हमें पता लगाना है, और समाज कल्याण तथा पोषण, समाज कल्याण तथा पोषण। यदि हम इन सभी को देखें, उत्तर पूर्वी क्षेत्र में देखें तो जीरो दशमलव जीरो जीरो से बढ़कर वन पॉइंट सेवन फाइव हो गया, यानी कि स्थिर नहीं रहा है। समाज कल्याण पोषण जीरो पॉइंट एट टू से वन पॉइंट जीरो सिक्स बढ़ोतरी कम हुई है, लेकिन इसे भी स्थिर नहीं कह सकते। अनुसूचित जाति जनजाति में जीरो पॉइंट थ्री सिक्स से बढ़कर और जीरो पॉइंट सिक्स थ्री यानी लगभग पचास प्रतिशत से ज़्यादा बढ़ोतरी यहाँ हो गई है। और सूचना प्रसारण में देखें तो पहले भी जीरो पॉइंट टू टू था, फिर दूसरे साल तीसरे साल थोड़ा सा कम हुआ, फिर चौथे साल दोबारा उतना ही है। तो यहाँ हम कह सकते हैं सूचना और प्रसारण के क्षेत्र में लगभग उतना ही खर्चा जो है किया जा रहा है, उसमें कोई ख़ास कमी या घटोतरी बढ़ोतरी नहीं हुई है। ठीक है, और अगला क्वेश्चन लेते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी मद का मद का वे का हिस्सा शेष तीन मदों के लगभग बराबर है? तो यहाँ हमारा जो क्षेत्र है सूचना प्रसारण, अनुसूचित जाति जनजाति और श्रम रोजगार तथा समाज कल्याण और पोषण, यानी कि इन चारों में हमें पता लगाना है कि किसका हिस्सा शेष तीनों मदों के लगभग बराबर है। तो हमारा जो कार्य क्षेत्र है वो रहेगा इतना। ठीक है, अब इसमें से आप साफ-साफ आपको पता लग जाएगा कि यदि आप इन तीनों को यदि जोड़ देते हैं, 0.22 को 36 में यदि 22 जोड़े तो 58 और 58 और 27 लगभग 90 के आसपास आता है। और इसी प्रकार इनका भी कुछ कम कुछ ज़्यादा करके लगभग आसपास वही योग बनता है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा समाज कल्याण तथा पोषण, समाज कल्याण तथा पोषण सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, अभी अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 23, समाज सेवाओं में कौन सी मदों में वर्ष 2007-8 से 2010-11 के दौरान वे में अधिकतम वृद्धि दर पाई गई? अधिकतम वृद्धि दर हमें निकालनी है किसमें?
समग्र समाज सेवाओं में, समाज कल्याण और पोषण में। एक तो समाज कल्याण और पोषण में है, दूसरा शिक्षा खेल और युवा कार्य में है, सॉरी शिक्षा खेल युवा कार्य में, समग्र समाज सेवाओं में, और चौथा जो था वो था अनुसूचित जाति जनजाति में। इनमें अधिकतम वृद्धि दर हमें ज्ञात करना है, अनुसूचित जाति जनजाति। तो यहाँ चलते हैं कि इन चारों में अधिकतम वृद्धि दर किसमें है। 2007-8 की बजाय 2010-11 तक, ठीक है, 2007-8 की बजाय 2010-11 तक इसमें समाज कल्याण तथा पोषण में, दूसरा अनुसूचित जाति जनजाति में, शिक्षा खेल युवा कार्य में और समग्र समाज सेवाओं में। तो यहाँ यदि हम 2007-8 और 10-11 की वैल्यू की तुलना करते हुए यदि हम लिखें तो समाज कल्याण और पोषण में बढ़कर के खर्च जो है 0.82 से 1.06 यानी कि 18 और 6 24, 0.24% की बढ़ोतरी हो रही है 0.82 पर, ठीक है। और यहाँ 0.36 पर बढ़ोतरी हो रही है लगभग 0.27 की। 0.63 में से कैसे निकाला हमने, तो 0.36 में से 0.36 घटा दिया, 13 में से 6 गए तो 7 और 6 में से 4 गए तो 2, 0.27 इसकी वैल्यू आ गई। इसी प्रकार शिक्षा खेल और युवा कार्य में लगभग 0.42 की बढ़ोतरी हो रही है 4 पर, और यहाँ बढ़ोतरी हो रही है 11 पर, कुल 3 के आसपास आप मान सकते हैं, 2.96 भी लिख सकते हैं इसको। तो यदि आप देखेंगे कि यहाँ 0.82 पर 0.24 यानी लगभग तीसरे हिस्से के बराबर, चौबीस या बहत्तर, तीसरे हिस्से से भी कम वृद्धि हो रही है। 0.36 पर ये लगभग 70-80% के आसपास वृद्धि हो रही है, बाकी इनमें भी कम ही है। तो सबसे ज़्यादा वृद्धि दर की यदि हम बात करते हैं तो वो वृद्धि दर यहाँ आएगी, यानी अनुसूचित जाति जनजाति पिछड़े वर्गों के लिए ये वृद्धि दर सबसे ज़्यादा आएगी। यदि मात्रा पूछता तो मात्रा समग्र समाज सेवाओं में 2.96 आ जाती, लेकिन यहाँ चूंकि दर की बात हो रही है तो दर जो है सबसे ज़्यादा आएगी किन में, अनुसूचित जाति जनजाति और यदि इस दर की वैल्यू भी हम ज्ञात करें तो ये बढ़ोतरी हो रही है 0.27 की, यानी कि 36 पर कितनी बढ़ोतरी हो रही है 27 की। एक पर बढ़ोतरी होगी बाई 26 और गुणा 100, नौ तिया सत्ताईस, नौ चौका छत्तीस, पच्चीस, यानी 75% की वृद्धि हो रही है। बाकी किसी में भी 50% भी नहीं हुई है। तो यहाँ जो हमारा आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 23 का, क्वेश्चन नंबर 23 का हमारा आंसर हो जाएगा अनुसूचित जाति, जनजाति और अन्य पिछड़ों के वर्ग के कल्याण का कार्यक्रम। ठीक है, ये ये हमारा हो जाएगा अनुसूचित जाति जनजाति वाला। थोड़ी सी टेबल बड़ी है, क्वेश्चन ज़्यादा है, तो इसलिए बार बार जो है थोड़ा ऊपर नीचे करना पड़ रहा है और क्यों जो असुविधा हो रही है उसके लिए हम माफ़ी चाहते हैं। क्वेश्चन नंबर 24 में लिखा है कि 2007-8 से 2009-10 के दौरान वे में अधिकतम गिरावट। अब यहाँ भी हम लिख लेते हैं क्योंकि फिर ऊपर हम सोल्व कर लेंगे। एक तो श्रम रोजगार, श्रम रोजगार, स्वास्थ्य परिवार कल्याण, यहाँ हमें देखना है श्रम रोजगार, स्वास्थ्य परिवार कल्याण, समाज कल्याण तथा पोषण, और चौथा जो एरिया है हमारा वो है शिक्षा, खेल और युवा कार्य। इनमें अधिकतम वे में अधिकतम गिरावट दर कहाँ है, ये हमें पता लगाना है। शिक्षा, खेल और युवा कार्य, यानी कि हमें जो है जो एरिया हमारा कार्य क्षेत्र है उसको पहले डिफाइन कर लेते हैं कि हमें इसमें और इन दोनों में यहाँ हमें अधिकतम गिरावट कितनी हो रही है, किसमें हो रही है गिरावट दर, अधिकतम गिरावट की मात्रा नहीं अपितु अधिकतम गिरावट दर, और कब से कब तक, तो 2007-8 से 2007-8 से और 2009-10 तक, 9-10 तक।
यदि आप देखेंगे कि शिक्षा, खेल और युवा कार्य में गिरावट कितनी हो रही है तो जीरो दशमलव जीरो सिक्स की गिरावट हो रही है फोर पॉइंट जीरो टू पर। स्वास्थ्य और परिवार कल्याण में गिरावट हो रही है जीरो पॉइंट वन फाइव की। श्रम रोजगार में जो गिरावट हो रही है वो हो रही है जीरो पॉइंट जीरो फाइव की। पर समाज कल्याण और पोषण में गिरावट हो रही है जीरो पॉइंट सेवन नाइन की। ठीक है, अभी हमें इनका प्रतिशत निकाल लेना है। तो सबसे पहले हम प्रतिशत निकालेंगे फोर पॉइंट जीरो टू पर जीरो पॉइंट जीरो सिक्स की कमी हो रही है, यानी कि zero point zero six by four point zero two into hundred, point से पॉइंट हटा देंगे, छः बटा यानी छः सौ बटा चार सौ दो, एक प्रकार से ये हो गया। पहली वैल्यू ये आएगी। दूसरी वैल्यू हम निकालें, जीरो पॉइंट वन फाइव हो रहा है, कितने में, टू पॉइंट जीरो फाइव पर, इसकी वैल्यू हो आ गई six hundred by four zero two. यहाँ हमारी वैल्यू कितनी आएगी, zero point one five divided by two point zero five, zero दशमलव पंद्रह बटे दो दशमलव जीरो पाँच और गुणा सौ, इससे ये कट जाएगा, यानी कि पंद्रह सौ बटे दो सौ पाँच। हम इनको इसलिए सोल्व नहीं कर रहे हैं कि हमें कुछ आइडिया इनको देखकर भी हम एलिमिनेट कर देंगे, फिर जिनका नज़दीकी वैल्यूज लग रही होगी उनको हम फिर और सोल्व कर लेंगे, तो इसलिए पूरा सोल्व नहीं कर रहे हैं ताकि समय बच जाए हमारा। यहाँ कमी आ रही है जीरो पॉइंट जीरो फाइव की, यानी कि जीरो पॉइंट जीरो फाइव की कमी आ रही है जीरो पॉइंट टू सेवन पर और मल्टीप्लाई सौ, यानी कि पाँच सौ बटा सत्ताईस।
इसकी वैल्यू आ गई पाँच सौ बटा सत्ताईस। अभी चौथा और अंतिम हमारा बचा है समाज कल्याण के लिए। तो समाज कल्याण के लिए जो कमी है वो 0.82 से कम होकर के और 0.79 हो गया। ये शायद मैंने गलत लिख दिया। दो हज़ार सात आठ से नौ दस में जो कमी आ रही है वो 0.03 की कमी है। तो इसका यदि प्रतिशत हम निकालेंगे तो 0.03 और ये कमी आ रही है 0.82 पर गुणा 100, यानी कि 300 बटा, इसकी वैल्यू आ जाएगी 300 बटा बयासी। अब आप एक सीधे तरीके से ये निकाल के देखिए कि इन सभी में नंबर एक, नंबर दो, नंबर तीन और नंबर चार कहाँ जो है किसकी वैल्यू सबसे ज़्यादा होगी। यदि हम देखें 600 बटा चार सौ दो तो यहाँ तो दो बार भी दो बार भी डिवाइड नहीं होगा, ठीक है। तो इसको तो इस ऑप्शन को तो हम घटा देते हटा देते हैं पहले ही कि ये तो नहीं हो सकता। दूसरे में यहाँ डिवाइड करेंगे 205 को, 1500 को 205 से यदि हम डिवाइड करते हैं तो ये कितना प्रतिशत लगभग आता है, तो लगभग सात प्रतिशत या सात से कुछ अधिक इसकी वैल्यू आएगी। ये लगभग सात से कुछ अधिक होगा, ठीक है। और यहाँ 500 को 27 से यदि हम डिवाइड करेंगे तो इसकी वैल्यू 270, 270 यानी 10 20 से भी ज़्यादा चली जाएगी, 20% से भी ज़्यादा कमी हो रही है। और 300 को यदि बयासी से हम डिवाइड करेंगे तो इसकी वैल्यू ये लगभग चार बार या तीन बार पूरा पूरा इसमें भाग जाएगा। तो सबसे ज़्यादा आप जो है पूरा सोल्व ना करते हुए सबसे ज़्यादा आप यहाँ बता सकते हैं कि लगभग 20% की कमी या 21% की कमी हो रही है किसमें, श्रम और रोजगार में। कब से कब तक, 2007-8 से लेकर और 2009-10 तक। लास्ट वाला क्वेश्चन थोड़ा सा डिफिकल्ट है, इसको आप दोबारा भी देख सकते हैं। यानी कि हमारा जो आंसर आ रहा है वो आ रहा है श्रम और रोजगार, जो कि दे रखा है ऑप्शन ए में, ठीक है। तो ये हमारा क्वेश्चन पेपर हो गया कब का, दिसंबर 2012 का। अभी तक हम जो है 2009 से लेकर शुरू हुए थे, दो पेपर 2009 के, दो पेपर 2010 के, दो पेपर 2011 के।
और दो पेपर 2012 के आज का मिलाकर के, यानी कि टोटल आठ प्रैक्टिस सेशन हम सोल्व करा चुके हैं। यदि आपने अभी तक देखा नहीं है तो उनको जाकर के देखें, आपको मुझे विश्वास है कि उन सबसे जो है बहुत मदद मिलेगी। डीआई का जो एक महत्वपूर्ण पोर्शन आता है UGC NET के पेपर में, तो ठीक है। अगले सेशन में जब हम सोल्व करेंगे 2013 में, 2013 में एक्चुअली तीन बार पेपर हुआ था, तो जो फर्स्ट पेपर हुआ था जून में, उसमें कौन से सवाल आए थे उन सभी को हम जो है कल डिस्कस करेंगे। तो तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।